और आज की एक और बड़ी खबर, राष्ट्रपति राम नाथ कोविंद ने भगोड़ा आर्थिक अपराधी विधेयक को अपनी मंजूरी दे दी है। इस वक्त की बड़ी खबर, इस कानून के अमल में आने के बाद भगोड़े आर्थिक अपराधियों पर लगाम लगेगी और वो कानूनी प्रक्रिया से बच नहीं पाएंगे। भगोड़ा आर्थिक अपराधी वो व्यक्ति होता है जिसके खिलाफ 100 करोड़ रुपए या उससे अधिक के मूल्य चुनिंदा आर्थिक अपराधों में शामिल होने की वजह से गिरफ्तारी के लिए वारंट जारी किया जाता है और वो आपराधिक अभियोजन से बचने के लिए विदेश भाग जाते हैं। और हाल फिलहाल की अगर हम बात करें तो ऐसे तमाम हैं, चाहे वो चौकसी हो चाहे विजय माल्या हो, ऐसे तमाम जो आर्थिक अपराधी हैं जो फरार हो गए हैं, उनको लेकर एक कड़े कानून बनाने की बात चल रही थी। और ऐसे में बताया जा रहा है कि यह राज्यसभा और लोकसभा में पहले से पास हो चुका है, राष्ट्रपति की मंजूरी मिलने की बात थी, अब राष्ट्रपति की मंजूरी मिल गई है, यानी अब ये कानून बन जाएगा। और अब ऐसे जो आर्थिक अपराधी हैं, जो भगोड़े हैं, उन पर लगाम लगाई जा सकती है। इस नए कानून से Vijay Mallya, Nirav Modi जैसे बड़े जो आर्थिक अपराधी हैं जो कि विदेशों में भाग गए हैं और आ, बच निकलते हैं कहीं न कहीं एक बड़ा घोटाला करके, ऐसे लोगों पर लगाम लगाई जा सकेगी और ऐसे अपराधियों को तलाशा जाएगा और उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करके उनको जेल के सलाखों के पीछे भेजा जाएगा। और जब जब ऐसे बड़े जो आर्थिक अपराधी होते हैं, विजय माल्या जैसे जो हजारों करोड़ रुपए का घपला करते हैं, तो उनके पास एक रास्ता होता है, वो विदेश भाग जाते हैं। उसके बाद वहां से भारत लाने में तमाम पापड़ बेलने पड़ते हैं। अब इस कानून के बनने के बाद ऐसे आर्थिक अपराधियों पर लगाम लगाई जा सकती है। इस पूरे मामलों की जांच फिलहाल सीबीआई कर रही है। तो इस विधेयक को राष्ट्रपति ने अपनी मंजूरी दे दी है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। और अब इस कानून के आ जाने से ये जो बड़े आर्थिक अपराधी होते हैं, जो सैकड़ों करोड़ का चूना लगाकर भाग जाते हैं, कम से कम इनके ऊपर अब लगाम लगाई जा सकती है।